नमस्कार, मैं हूं जूली, आप इस वक्त देख रहे हैं The India Top. 21 अक्टूबर को बिहार विधानसभा भवन शताब्दी समारोह मनाने की तैयारियां पूरी हो चुकी है और इस समारोह में भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद भी शिरकत करने के लिए आएंगे। हालांकि बिहार सरकार ने अब इस मौके पर बिहार के नौजवानों और आम जनता के लिए खास तोहफा देने का इंतजाम किया है। दरअसल बिहार के नौजवानों के लिए अब बिहार विधानसभा भवन की लाइब्रेरी के दरवाजे खोल दिए जाएंगे। अब बिहार की आम जनता बिहार विधानसभा की लाइब्रेरी में जा कर के अध्ययन कर सकते हैं। आपको बता दें कि इससे पहले इस लाइब्रेरी का उपयोग सिर्फ विधानसभा के सदस्य ही कर पाते थे, लेकिन अब आम जनता के लिए भी इस लाइब्रेरी को खोल दिया गया है। इस बात की जानकारी विधानसभा के अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा ने खुद दी है। उन्होंने कहा है कि इसको लेकर के तमाम तैयारियां की जा रही हैं। आपको बता दें कि बिहार विधानसभा की लाइब्रेरी में भारत और बिहार के इतिहास से जुड़ी और साथ ही विधानसभा के कार्रवाई से जुड़ी एक से एक किताबें मौजूद हैं और अब बिहार की आम जनता, बिहार के नौजवान इसका अध्ययन कर सकेंगे। आपको बता दें कि जब बिहार विधानसभा का विस्तृत भवन का निर्माण किया गया था तब इस लाइब्रेरी को भी शिफ्ट किया गया था और जगह ज़्यादा होने की वजह से अब इसे काफ़ी खूबसूरती से सजाया गया है। अब तक इसे सिर्फ बिहार विधानसभा के सदस्य ही उपयोग कर पाते थे इसका, लेकिन अब इसे आम जनता के लिए भी खोल दिया गया है और इस बात की जानकारी खुद विधानसभा के अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा ने दी है। आपको बता दें कि इसके साथ साथ एक और बड़ा फैसला लिया है बिहार सरकार ने। विधानसभा के जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं और जो लाइब्रेरी है उसे अब डिजिटलाइज किया जाएगा। इसको लेकर के बाकायदा बिहार विधानसभा सचिवालय की एक टीम को दिल्ली संसद में अध्ययन के लिए भेजा जाएगा। वहां पर जा कर के ये संसद की डिजिटल लाइब्रेरी का जायज़ा लेंगे, उसके बाद एक रिपोर्ट तैयार करेंगे, फिर उस रिपोर्ट को बिहार विधानसभा सचिवालय भेजा जाएगा और उसके बाद ब्लूप्रिंट तैयार करके इस पर काम किया जाएगा। सारे डॉक्यूमेंट्स और लाइब्रेरी को डिजिटल करने से दो फायदे होंगे। पहला तो कि ये जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो हमेशा हमेशा के लिए सुरक्षित हो जाएंगे। दूसरा, इनका एक्सेस काफ़ी आसान हो जाएगा, लोग इन्हें ऑनलाइन ही पढ़ सकेंगे, इसकी उपलब्धता बहुत ही आसान हो जाएगी, आसानी से लोग इसे सर्च करके पढ़ सकेंगे। तो ये दो महत्वपूर्ण फैसले लिए हैं बिहार सरकार ने बिहार विधानसभा शताब्दी समारोह के अवसर पर। पहला तो ये कि बिहार के नौजवानों और आम जनता के लिए विधानसभा की लाइब्रेरी को खोल दिया जाएगा, वहां पर जा कर के वो अध्ययन कर सकते हैं बिहार के इतिहास और भारत के इतिहास और साथ ही साथ बिहार विधानसभा की जितनी भी कार्रवाई से जुड़ी किताबें हैं उसका अध्ययन कर सकेंगे और साथ ही जो लाइब्रेरी और डॉक्यूमेंट्स हैं उनको डिजिटलाइज कर दिया जाएगा। आपको एक बार फिर से बता दें कि 21 अक्टूबर को बिहार विधानसभा भवन शताब्दी समारोह मनाया जाने वाला है और इसमें भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद शिरकत करने के लिए पटना पहुंचेंगे। कल वो पटना आएंगे और 21 अक्टूबर को ये समारोह आयोजित किया गया है। इसको लेकर के अब तमाम तैयारियां की जा रही हैं और इसी सिलसिले में अब बिहार सरकार ने एक बड़ा फैसला सुना दिया है। ये फैसला कि बिहार विधानसभा की लाइब्रेरी अब आम जनता के लिए खुली रहेगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। इसी तरीके की और भी कई खबरें हम आप तक पहुंचा रहे हैं। अगर आप उन खबरों को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर कर लें। धन्यवाद।